हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से BSc Pro classes में। दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पे थोड़ा सा अपन ने क्या है कि लाइट के माध्यम से यहाँ पे थोड़ी क्वालिटी को बढ़ाना चाहा है। आप देख सकते हो कि आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए हमें कि हम आपको पहले से अच्छी क्वालिटी लग रही है, नहीं लग रही है, और किस प्रकार हमने यहाँ पे थोड़ा बदलाव किया है, तो वो आपके लिए ही किया है। तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं इसके लिए। और देखो आज अपना जो टॉपिक है, अपन बात कर रहे हैं, देखो क्लास नंबर हमारी दस हो चुकी है। किसके लिए? चैप्टर नंबर फर्स्ट के लिए, जो अपन पढ़ रहे हैं परिपथ विश्लेषण एवं जाल प्रमेय। किस में है ये? Electronics में, physics में हम पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे नेटवर्क थ्योरम के ऊपर हम बात कर रहे थे और तीन थ्योरम हमारी कंप्लीट हो चुकी थी। कौन कौन सी? एक तो पारस्परिकता की प्रमेय, एक एक हमारी अधिकतम धारा संचरण और एक हमारे पास अध्यारोपण की प्रमेय। तीन हमारी कंप्लीट हो चुकी थी। और जो फोर्थ थ्योरम हमारी Thevenin प्रमेय है, नाम से फेमस है, इंपॉर्टेंट थ्योरम है। ये मान लो कि एग्जाम में हर साल आने का दम रखती है Thevenin प्रमेय। चार नंबर का सवाल यहाँ पे आएगा यहाँ से। और मेरे हिसाब से तो देखो Thevenin theorem पे रिस्क मत ही लेना, क्योंकि ये हर साल आने का दम रखती है और इसको तो ज़रूर पढ़ लेना। और मैंने आपको बोल दिया कि देखो एक तो हमारे पास अधिकतम शक्ति संचरण वाली प्रमेय, एक हमारे पास Thevenin प्रमेय, एक इसके आगे वाली जो प्रमेय है हमने नॉर्टन प्रमेय, इन तीनों को तो रट लेना। मतलब तीनों में से आपको गारंटी हंड्रेड परसेंट में से नाइन्टी नाइन परसेंट तीनों में से मिल जाएगा, हर साल मिल जाएगा, हर साल मिलने के चांस रहते हैं इसमें से, ठीक है। तो अपन यहाँ पे पहले बात करेंगे आज Thevenin theorem की। तो देखो अपन आप, आपका जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होना ये चाहिए कि यहाँ पे कि जाल प्रमेय अपन पढ़ रहे हैं। तो जाल प्रमेय आखिरकार क्यों पढ़ रहे हैं, क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि हम जो सर्किट होते हैं हमारे पास कॉम्प्लिकेटेड सर्किट होते हैं, उनका सॉल्यूशन करने के लिए हम जाल प्रमेय पढ़ रहे हैं। और अलग अलग जो जाल प्रमेय है अलग अलग तरीके से हमें ये बताती है कि हम सर्किट को किस प्रकार सॉल्व कर सकते हैं। उसी प्रकार देखो Thevenin प्रमेय के द्वारा हम क्या करते हैं कि हमारे पास जो कॉम्प्लिकेटेड नेटवर्क होते हैं, जटिल जाल होते हैं, उनको अपन वोल्टेज स्रोत और प्रतिबाधा में परिवर्तन किया जा सकता है। तो किस प्रकार परिवर्तन करते हैं? सबसे पहले देखो इसका स्टेटमेंट नहीं पढ़ेंगे अपन, सबसे पहले इसका स्टेटमेंट नहीं पढ़ेंगे, इसका डायग्राम समझेंगे। इसका डायग्राम समझने के बाद में उसके बाद में अपने यहाँ पे थोड़ी सी कैलकुलेशन करने के बाद में इसके स्टेटमेंट पर चलेंगे। फिर इसका स्टेटमेंट कहता क्या है उसके बाद बाद में समझेंगे। तो Thevenin प्रमेय कहती क्या है, आ जाओ भाई। Thevenin प्रमेय देखो क्या कहती है, हमारे पास जो नेटवर्क भाई जो स्टेटमेंट बनेगा ना, जो कथन बनेगा अपन यहाँ पे समझ रहे हैं उसी के माध्यम से स्टेटमेंट बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अपना जो समझा रहे हैं उसको थोड़ा सा ध्यान से समझें। आप देख सकते हो हमारे पास यहाँ पे इसको समझ सकते हैं अपन कैसे। यहाँ पे हमारे पास एक नेटवर्क है, जैसे मान लो हमारे पास ये कैसा है, एक नेटवर्क है जो कैसा है, द्वि टर्मिनल है, द्वि टर्मिनल नेटवर्क है, ठीक है। तो जैसे मान लो ये हमारे पास क्या है, जाल है, ये हमारे पास क्या है, नेटवर्क है और इसके दो टर्मिनल है। यहाँ पे देखो ये ए है और ये बी है। अपन को क्या करना है कि इसको सोल्व करना है, यानी कि इसमें कुछ भी हो सकता है, कुछ भी एलिमेंट मतलब कुछ भी यहाँ पे जुड़े हो सकते हैं, जैसे कि प्रतिरोध, प्रतिबाधा, कुछ भी जुड़ा हो सकता है इसके अंदर, कुछ भी, ठीक है। तो यहाँ पे अपने पास ये द्वि टर्मिनल नेटवर्क है और यहाँ पे अपने पास आ, बाद में हमारे पास क्या जुड़ा हुआ है, एक लोड प्रतिरोध जेड एल जेड एल लोड प्रतिबाधा जुड़ी हुई है जेड एल। तो इसको अपन यहाँ पे चेंज कर सकते हैं किसके द्वारा, इसको अपन चेंज कर सकते हैं Thevenin प्रमेय के द्वारा। किसमें इसको चेंज कर सकते हैं अपन, यहाँ पे देखो ध्यान से, यहाँ पे ई इक्विवेलेंट यानी कि हमारे पास क्या कर सकते हैं, एक तो अपन कर सकते हैं वोल्टेज में यानी कि ई इक्विवेलेंट में कर सकते हैं, एक कर सकते हैं हम यहाँ पे जेड इक्विवेलेंट में। थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश करना कि हम कहना क्या चाह रहे हैं, समझो एक बार ध्यान से कि आखिरकार हमारी जो Thevenin प्रमेय है वो हमसे क्या करवाना चाहती है और क्या अपन इसके अंदर सीखेंगे। तो देखो हमारे पास ये जाल था, नेटवर्क था, इसको हमने Thevenin प्रमेय की सहायता से किसमें, एक तो हमने तुल्य वोल्ट तुल्य वोल्ट था इक्विवेलेंट और तुल्य प्रतिबाधा जेड इक्विवेलेंट में परिवर्तन कर सकते हैं। लेकिन कंडीशन क्या है यहाँ पे कि जेड इक्वल जेड इक्विवेलेंट और इक्विवेलेंट हमारे पास श्रेणी क्रम में होंगे और हमारे पास जो ए टर्मिनल ए रहा और बी टर्मिनल ये रहा और हमने लास्ट में जाके हमारा जो जेड एल लोड प्रतिबाधा से जुड़ी हुई थी उसको अपने ऐसे कैसे जोड़ दी है। तो यानी कि हमें यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो क्या समझा हमने, हमने ये समझा है Thevenin प्रमेय के माध्यम से। क्या समझा है भाई, शानदार तरीके से समझने की कोशिश करो। हमारे पास कोई कॉम्प्लिकेटेड नेटवर्क है, जाल है, नेटवर्क है हमारे पास, ये द्वि टर्मिनल नेटवर्क है, यानी कि कह सकते हैं अपन ये हमारे पास द्वि टर्मिनल नेटवर्क है जहाँ पे टर्मिनल ए और बी हमारे पास मौजूद है, ठीक है। तो यहाँ पे अपन बात करते हैं, हमारे पास देखो जाल है नेटवर्क, तो यहाँ पे हम इसको इसमें चेंज कर सकते हैं। कोई भी कॉम्प्लिकेटेड नेटवर्क होगा उसको अपन यहाँ पे ई इक्विवेलेंट और जेड इक्विवेलेंट में चेंज कर सकते हैं। ये हमारी कहती है Thevenin प्रमेय, यानी कि ये कहती है कि हम, यानी कि मेरे को उपयोग करते हुए आप क्या कर सकते हो, किसी भी कॉम्प्लिकेटेड नेटवर्क को, जटिल जाल को आप क्या कर सकते हो, जेड इक्विवेलेंट और ई इक्विवेलेंट में चेंज कर सकते हो। ये बोल रही है हमारी Thevenin प्रमेय। तो ये हमारा देखो सिंपल परिपथ हो गया, ठीक है, ये हमारा सिंपल परिपथ हो गया, ये हमारा हो गया Thevenin परिपथ। क्या हो गया ये हमारे पास Thevenin परिपथ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो लेकिन इसमें कंडीशन देखो, यहाँ पे कंडीशन यहाँ पे ये है कि हमारे पास जेड इक्विवेलेंट और ई इक्विवेलेंट दोनों श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। ध्यान से देखना, क्योंकि अपन जो हमारी नेक्स्ट थ्योरम है, पांचवी थ्योरम जिसको अपन बोलते हैं नॉर्टन थ्योरम, वो हमारे पास बिल्कुल सेम आएगी, बिल्कुल सेम आएगी। और उसमें अपन क्या करेंगे, उसमें अपन करेंगे कि हमारे पास जो जेड इक्विवेलेंट है ना, वो हमारे पास श्रेणी क्रम में नहीं समांतर क्रम में जुड़ा होगा, ठीक है। मतलब ये इसका अपन कर सकते हैं, बिल्कुल उल्टा कर सकते हैं उसमें नॉर्टन थ्योरम में। तो इसको अपन ध्यान समझेंगे तो हमारे पास जो नॉर्टन थ्योरम है उसको अपन आराम से समझ सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैं बोल रहा हूँ स्टेटमेंट को समझने से पहले यहाँ पे अपन क्या करते हैं, देखो यहाँ पे अपन छोटी सी कैलकुलेशन करते हैं जिसका नाम है अपना, देखो ओम का नियम लगाते हैं, यहाँ पे ओम का लो लगाते हैं, क्यों लगाते हैं आपको पता चल जाएगा अभी। वी बराबर I R हमने यहाँ पे लगाया, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करा कि यहाँ पे अपन ने आई का मान निकाला वी अपॉन में आर, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे अपन ने क्या करा, आई बराबर हमारे पास वी का मान कितना है हमारे पास ई इक्विवेलेंट है, ई इक्विवेलेंट अपॉन में जैसे हमारे पास आर है तो आर हमारे पास क्या हो जाएगा इसमें देखो हमारे पास देखो जेड इक्विवेलेंट प्लस में जेड एल, क्योंकि ये दोनों श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, तो हमारे पास क्या हो जाएगा जेड इक्विवेलेंट प्लस में जेड एल हमारे पास हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि आई का मान हमारे पास क्या आ गया, आई इक्विवेलेंट अपॉन में आई बराबर जेड ई इक्विवेलेंट अपॉन में जेड इक्विवेलेंट प्लस में जेड एल हमारे हो गया, ठीक है। यानी कि हमारे पास Thevenin Thevenin प्रमेय के अंतर्गत धारा का जो फॉर्मूला है I is equal to E equivalent upon में जेड इक्विवेलेंट प्लस में जेड एल आ गया है। तो यहाँ पे अपन जो करंट है ना इसका नाम अपन दे सकते हैं यहाँ पे, या तो अपन दे सकते हैं यानी कि देखो यहाँ पे अपन इस सर्किट में अगर अपन धारा निकालते हैं तो I L load धारा, या अपन इसको कह सकते हैं Thevenin theorem, I T H लगा दो यहाँ पे, यानी कि Thevenin करंट के रूप में अपन इसको देख सकते हैं। तो हमारे पास ये क्या है, I T H equal to हमारे पास ई इक्विवेलेंट अपॉन में जेड इक्विवेलेंट प्लस में जेड एल हो गया। ये हमारे पास फॉर्मूला आ गया किसका, Thevenin करंट का आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जेड एल हमारे पास क्या है, लोड प्रतिबाधा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे समझो, यहाँ पे टर्म्स को समझो, वो बहुत ही बड़ी चीज़ है। यहाँ पे देखो समझना, हमारे पास जो जेड एल है ये तो हमारे पास क्या है, लोड प्रतिबाधा है, लेकिन यहाँ पे समझना बिल्कुल शानदार तरीके से किसको, ई इक्विवेलेंट और जेड इक्विवेलेंट को, क्योंकि थ्योरम हमारी टिकी हुई है किसके ऊपर, ई इक्विवेलेंट और जेड इक्विवेलेंट के ऊपर ही टिकी हुई है। क्यों? क्योंकि हमने नेटवर्क को जेड इक्विवेलेंट और ई इक्विवेलेंट में चेंज किया है, यानी कि हमारी जो थ्योरम है वो ई इक्विवेलेंट और जेड इक्विवेलेंट पे ही टिकी हुई है, समझ लो इस बात को। तो ई इक्विवेलेंट बराबर हमारे पास क्या है, हमारे पास ये है निर्गत सिरों पर, निर्गत सिरे पर मापित तुल्य वोल्टता, तुल्य वोल्टता क्या हमारे पास निर्गत सिरे पर मापित तुल्य वोल्टता, तुल्य वोल्टता जब हमारे पास क्या हो, निर्गत सिरे खुले हों, ये हमारी कंडीशन होनी चाहिए, निर्गत सिरे खुले हों, ये हमारी कंडीशन है इसके। यानी कि इक्विवेलेंट क्या है हमारे पास, निर्गत सिरे पर मापित तुल्य वोल्टता जब निर्गत सिरे खुले हों, ये हमारी कंडीशन है। किसकी कंडीशन है, ई इक्विवेलेंट की कंडीशन है हमारे पास, ठीक है। इसी प्रकार हमारे पास जो जेड इक्विवेलेंट है उसकी भी कंडीशन है हमारे पास, वो क्या है कि ये भी हमारे पास क्या है, निर्गत सिरे पर मापित तुल्य प्रतिबाधा, निर्गत सिरे पर, निर्गत सिरे पर मापित तुल्य प्रतिबाधा है ये, क्या है ये? तुल्य प्रतिबाधा है जब हमारे पास क्या हो, निर्गत सिरे खुले हों। इस लाइन को अगर आपने समझ लिया तो ये समझ लेना कि थ्योरम हमारी कंप्लीट हो जाएगी बिल्कुल शानदार तरीके से, ठीक है। जब निर्गत सिरे खुले हों, जब निर्गत सिरे खुले हों, ठीक है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए कि निर्गत सिरे पर मापित तुल्य प्रतिबाधा है, हमारे पास टोटल इंपीडेंस है जब हमारे पास निर्गत सिरे ओपन हो, खुले हों। लेकिन जब आप देखना, जब अपन नॉर्टन थ्योरम पढ़ेंगे, पांचवी थ्योरम पढ़ेंगे, उसमें देखना हमारे पास क्या होंगे, निर्गत सिरे पर मापित तुल्य प्रतिबाधा, लेकिन जब निर्गत सिरे लघुपतित हो, शॉर्ट सर्किट हो, तो वहाँ पे और यहाँ पे बस यही चेंज आपको करना है। अगर आपने कंपैरिजन करके थ्योरम को पढ़ा तो आपको शानदार तरीके से नॉर्टन और Thevenin दोनों समझ में आएगी। यानी कि अपन कह सकते हैं कि जब अपन नॉर्टन थ्योरम प्रूव करेंगे ना, उसमें Thevenin प्रमेय का अपन उपयोग करेंगे, तो यानी कि अपन कह सकते हैं कि नॉर्टन जो थ्योरम होगी अपनी, वो Thevenin प्रमेय का एक विशेष रूप अपन कह सकते हैं उसको, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, समझो समझो इस चीज़ को, हमारे पास Thevenin सर्किट है हमारे पास ये, और ये हमारे पास नॉर्मल सर्किट था। ये हमारे पास नॉर्मल नहीं, ये कॉम्प्लिकेटेड सर्किट है। कॉम्प्लिकेटेड सर्किट को हमने ई इक्विवेलेंट और जेड इक्विवेलेंट में चेंज कर दिया, लेकिन हमारे पास जेड इक्विवेलेंट और ई इक्विवेलेंट हमारे पास कैसे हैं, श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। फिर हमने क्या करा, हमारे पास टू टर्मिनल नेटवर्क है ए और बी, उससे जुड़ा हुआ है जेड एल हमारे पास, ये तो हमारे पास यहाँ भी जुड़ा हुआ था, कोई दिक्कत नहीं है, तो ये हमारे इसमें चेंज कर दिया। उसके बाद में मैं यहाँ पे क्या करा, इस सर्किट के अंदर यानी कि Thevenin परिपथ है, Thevenin परिपथ में हमने Thevenin करंट को निकाला। Thevenin करंट कैसे, कैसे निकाला, ओम के नियम से। तो ओम का नियम क्या कहता है, वी बराबर I R, तो आई बराबर वी अपॉन में आर. तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि जेड इक्विवेलेंट प्लस में क्या आ जाएगा, जेड एल, ठीक है, इज इक्वल टू अपन बात करते हैं हमारे पास जेड एल बराबर क्या हो जाएगा, लोड प्रतिबाधा, और ई इक्विवेलेंट बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास निर्गत सिरे पर मापित तुल्य वोल्टता जब निर्गत सिरे खुले हों। इसको समझना बिल्कुल, ई इक्विवेलेंट क्या है हमारे पास तुल्य वोल्टता है जब निर्गत सिरे खुले हों। जब यहाँ पे अपन ई इक्विवेलेंट और जेड इक्विवेलेंट की गणना करेंगे इस थ्योरम के अंतर्गत, तब आप देखना इस कॉन्सेप्ट का उपयोग करेंगे। और वहाँ पे आपको अगर ये कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया है अभी तो कोई बात नहीं, केवल आप इसको पढ़ लीजिए। जब वहाँ पर अपन इसको डायग्राम के माध्यम से समझेंगे तो आपको और भी शानदार तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास जेड इक्विवेलेंट क्या है, निर्गत सिरे पर मापित तुल्य प्रतिबाधा है हमारे पास जब निर्गत सिरे खुले हों, ठीक है। तो ये मेरे हिसाब से अभी तक इसकी जो रामायण है छोटी सी, ये आपको लिखनी पड़ेगी एग्जाम में जब आएगी थ्योरम Thevenin प्रमेय। तो यहाँ पे थ्योरी में आपको क्या लिखना है कि Thevenin प्रमेय के द्वारा किसी टू टर्मिनल नेटवर्क या द्वि टर्मिनल जटिल जाल को एक वोल्टता स्रोत और एक प्रतिबाधा में परिवर्तित किया जा सकता है। बस ये लिखना है आपको शुरुआत में, ठीक है। उसके बाद में अपन स्टेटमेंट लिखते हैं। ये आपको कहानी लिखनी पड़ेगी पहले, और आपको डिफाइन करना पड़ेगा यहाँ पे किसको, जेड इक्विवेलेंट को और ई इक्विवेलेंट को इस पर इस प्रकार डिफाइन आपको करना पड़ेगा, क्योंकि और थ्योरम थी हमारे पास उसमें सीधा अपन स्टेटमेंट लिखते थे और स्टेटमेंट देख के अपन उसको चेक कर लेते थे, लेकिन यहाँ पे जो स्पेशल थ्योरम है, ये स्पेशल थ्योरम है Thevenin प्रमेय, ठीक है, यानी कि जानी मानी प्रमेय, इसलिए यहाँ पे इसको और भी शानदार तरीके से समझने के लिए अपन यहाँ पे इसकी सहायता लेते हैं पहले। और यहाँ पे इसको याद रखना, हमारे पास ये क्या है, कौन सी थ्योरम, ये कौन सी करंट है, ये हमारे पास Thevenin करंट है, जिसका मान है ई इक्विवेलेंट अपन में जेड इक्विवेलेंट प्लस में जेड एल है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा शानदार तरीके से समझना। अब देखो इसके बाद में अपन स्टेटमेंट समझते हैं और भी शानदार तरीके से। आ जाओ भाई। तो यहाँ पे जो स्टेटमेंट है, कथन है, ये बिल्कुल सेम रहेगा। आप यहाँ पे जो मैंने नोट्स प्रोवाइड करवा रखे हैं ना टेलीग्राम चैनल पे, वहाँ से उसको डाउनलोड करना और आप वहाँ पे जो स्टेटमेंट है उसको आप स्वयं पढ़ना। उसके स्टेटमेंट को मैं यहाँ पे एक बार बोल देता हूँ और आप जब वहाँ पे देखोगे इसको तो जो हमने पीछे कहानी समझाई है बिल्कुल डिट्टो कहानी है, बिल्कुल डिट्टो कहानी है, ठीक है। तो स्टेटमेंट क्या कहता है हमारा कि Thevenin प्रमेय के कथन के अनुसार यदि किसी द्वि टर्मिनल जटिल जाल में, द्वि टर्मिनल जटिल जाल में विद्युत स्रोत और प्रतिबाधा उपस्थित हो, समझ रहे हो बात को, तो उस उपस्थित जाल को ई इक्विवेलेंट विद्युत स्रोत और श्रेणी क्रम में जुड़े जेड इक्विवेलेंट प्रतिबाधा में प्रतिस्थापित कर सकते हैं, ठीक है। जहां हमारे पास जेड इक्विवेलेंट सिरे पर मापित तुल्य प्रतिबाधा है और ई इक्विवेलेंट हमारे पास क्या है, तुल्य वोल्टता है जब निर्गत सिरे खुले हों। यानी कि वही कहानी है, बस मैं आपको एक बार डायग्राम बना देता हूँ वापस कि हमारे पास एक, हमारे पास ये क्या है, जाल है, नेटवर्क है हमारे पास ये। इस नेटवर्क के अंदर ये हमारे पास नेटवर्क है, एक जाल है, और यहाँ पे अपन बात करते हैं कि इसके अंतर्गत, इसके अंतर्गत अपन बात करते हैं यदि, यदि हमारे पास एक जटिल जाल है, ठीक है, इसमें अगर हमारे पास प्रतिबाधा वोल्टेज उपस्थित हैं तो अपन क्या करते हैं, हमारे पास ये कैसा होना चाहिए, जाल हमारे पास टू टर्मिनल होना चाहिए। कैसा होना चाहिए, आ, इसके दो टर्मिनल होने, उपस्थित होने जरूरी है, टू टर्मिनल नेटवर्क होना चाहिए। और यहाँ पे, यहाँ पे इधर तो लोड प्रतिरोध, लोड प्रतिबाधा तो जुड़ी होगी खैर। अब देखो इस प्रकार के जाल को, यानी कि हमारे पास जाल है जिसके अंतर्गत हमारे पास वोल्टेज सोर्स भी हो सकता है, इम्पीडेंस भी हो सकती है जेड। तो इस प्रकार के जाल को हम यहाँ पे Thevenin सर्किट के द्वारा, Thevenin परिपथ के द्वारा इसको अपन चेंज कर सकते हैं। किसमें, इसको चेंज कर सकते हैं अपन। देखो हमारे पास जितने भी विद्युत स्रोत होंगे ना उनको अपन लिख देंगे ई इक्विवेलेंट के रूप में, और हमारे पास जितनी भी प्रतिबाधा होंगी उनको अपन लिख देंगे जेड इक्विवेलेंट के रूप में, ठीक है। और फिर उसके बाद में यहाँ पे अपन जो लोड प्रतिबाधा है उसको जोड़ देंगे। तो ये हमारा काम था किसका, ये हमारा था Thevenin वैज्ञानिक का। एक Thevenin वैज्ञानिक था, उसने ये प्रमेय दी थी। कौन सी, Thevenin प्रमेय दी थी। तो यहाँ पे स्टेटमेंट में क्या कहा है, बिल्कुल देखो स्टेटमेंट को मैं अगर बोलूँ अगर वापस तो बिल्कुल डायग्राम से अगर वो बाहर नहीं जाएगा स्टेटमेंट, देखना आप। ये हमारे पास क्या है, Thevenin सर्किट है, Thevenin परिपथ है।
ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे मैं स्टेटमेंट को बोलूँ, Thevenin प्रमेय के कथन के अनुसार यदि किसी द्वि टर्मिनल जटिल जाल में विद्युत स्रोत उपस्थित हो, ठीक है, तो यहाँ पे अपन उस विद्युत स्रोत को और हमारे पास जो हमारे पास प्रतिबाधा होगी उसको अपन जेड इक्विवेलेंट और ई इक्विवेलेंट और जेड इक्विवेलेंट में प्रतिस्थापित कर सकते हैं। जहाँ पे जेड इक्विवेलेंट क्या है, तुल्य प्रतिबाधा है जब निर्गत सिरे खुले हों, ई इक्विवेलेंट हमारे पास तुल्य वोल्टता है जब हमारे पास निर्गत सिरे खुले हों। तो ये तो हो गया हमारे पास कथन स्टेटमेंट। आपकी जो इसकी थ्योरी है उसको आप टेलीग्राम से नोट्स डाउनलोड कर लीजिए, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पे पीडीएफ में साफ साफ लिख रखा है electronics unit number first note, तो वहाँ पे आप देख लेना। और ये चैप्टर फर्स्ट है, वहाँ पे लिखा होगा बाकायदा चैप्टर फर्स्ट ओनली, तो वहाँ पे चैप्टर फर्स्ट की आप डाउनलोड कर लीजिए नोट्स, तो वहाँ पे आपको ये इसकी थ्योरी बाकायदा आपको मिल जाएगी। और उसमें न्यूमेरिकल्स भी हैं, उसमें न्यूमेरिकल्स भी करवा रखे हैं, अगर आपको समझ में आए तो कर लीजिए, अन्यथा अपन लास्ट में न्यूमेरिकल जरूर सोल्व कर लेंगे। उसके बाद में देखो अब आता है हमारा मैथमेटिकल प्रूफ, गणितीय सत्यापन आता है हमारा। सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट है इसका है मैथमेटिकल गणितीय सत्यापन, मैथमेटिकल प्रूफ सत्यापन। तो मैथमेटिकल प्रूफ कर लेते हैं भाई, इसमें क्या दिक्कत है बताओ। तो मैथमेटिकल प्रूफ करने के लिए अपन क्या करना पड़ेगा, देखो सिंपल सा अपन को यहाँ पे पैटर्न फॉलो करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अपन क्या करते हैं, देखो सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात तो ये है कि यहाँ पे अपन इसको सोल्व कर लेते हैं बिल्कुल शानदार तरीके से। तो वही यहाँ पे फिर अपन को एक डायग्राम बनाना पड़ेगा, उस डायग्राम की थ्योरी आपको लिखनी पड़ेगी। तो डायग्राम बना लेता हूँ मैं और थ्योरी में आपको बिल्कुल एकदम मतलब एकदम क्लियर कर देता हूँ। थ्योरी थ्योरी आप वापस नोट्स में देख लेना, कोई दिक्कत नहीं है यार। थ्योरी लिखना हमारा मकसद थोड़ी है, हमारा मकसद तो केवल समझने का है और हम समझेंगे डायग्राम के माध्यम से, थ्योरी को समझेंगे। आप देख लेना किस प्रकार हम थ्योरी को समझते हैं और सीखते हैं। अब देखो फटाफट देना, फटाफट ध्यान देना एकदम डायग्राम पे। डायग्राम क्या कहता है हमारा, देखो इस प्रकार का डायग्राम अपन बनाते हैं। जैसे इस प्रकार अपन ने बनाया, ये हमारे पास जेड वन प्रतिबाधा है, ये हमारे पास जेड टू, जेड टू नहीं जेड टू, जेड टू प्रतिबाधा। और यहाँ पे अपन बात करते हैं एक इम्पीडेंस और जोड़ी हुई है, इसके बारे में अपन बात करेंगे अभी, बस थोड़ा सा धैर्य आप रखो। तो ये हमारा दूसरा terminal, A terminal B terminal, ये कैसा हो गया हमारा, ये हमारा आ, हो गया। देखो ध्यान से देखना क्या है, इस बीच में हमारे पास एक और यहाँ पे प्रतिरोध जोड़ देते हैं, ठीक है। ये हमारा प्लस प्लस, ये माइनस, ठीक है, और हमारे पास ये हो जाएगा, देखो इसको किस प्रकार जेड एल, ठीक है, और ये हमारे पास हो जाएगा, इसको जोड़ दिया अपन ने, तो ये हमारे पास परिपथ हो गया किसका, यानी कि हमारे पास एक परिपथ हो गया। इस परिपथ के माध्यम से अपन यहाँ पे इसका गणितीय प्रूफ करने वाले हैं। थोड़ा सा ध्यान से देखने की अगर आप कोशिश करो तो, तो यहाँ पे देखना हमारे पास ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, वोल्ट वोल्टेज सोर्स है। तो यहाँ पे हमारे पास ये सर्किट है और ये सर्किट के माध्यम से अपन समझते हैं कि हमारे पास Thevenin theorem किस प्रकार काम करती है।
तो हमारे पास ये क्या है, कॉम्प्लिकेटेड नेटवर्क है ये हमारे पास। इस कॉम्प्लिकेटेड नेटवर्क के अंतर्गत, इस कॉम्प्लिकेटेड नेटवर्क के अंतर्गत अपन बात करते हैं। आ, जैसे मान लो ये हमारे पास क्या है, ये वोल्टेज स्रोत है और हमारे पास ये जेड वन हो गई, ये हमारे पास जेड टू हो गई, ये हमारे पास जेड थ्री हो गई, ठीक है, और यहाँ पे ये जेड एल हो गई। तो यानी कि इस परिपथ में अपन करंट अगर फ्लो करें तो यहाँ पे देखो ये क्या है, यहाँ पे ये आर है, यानी कि ये क्या है हमारे पास, ये प्लस ये माइनस, ये हमारे पास आर है, यानी कि इस वोल्टेज सोर्स का ये आंतरिक प्रतिरोध है, यानी कि आंतरिक प्रतिरोध नहीं, आंतरिक प्रतिबाधा है हमारे पास। तो इसको अपन बोलते हैं, इसको अपन जेड एस के नाम से जानते हैं, क्योंकि जेड एस अपन इसको इस प्रकार कह देते हैं क्योंकि हमारे पास अगर अपन इसको ई एस नाम देते हैं तभी कोई दिक्कत नहीं है। कैसे? क्योंकि हमारे पास अगर बात करें जिस लूप के अंतर्गत, जिस लूप के अंतर्गत यदि हमारे पास वोल्टेज स्रोत जुड़ा होता है उस लूप के अंतर्गत अपन देखते हैं तो हमारे पास सेचुरेंट, सेचुरेशन करंट यानी संतृप्त धारा के नाम से भी इसको जानते हैं, ठीक है। तो यानी कि इस लूप के अंतर्गत हमारे पास जो करंट होगी उसका नाम आई एस होगा, यानी कि सेचुरेशन करंट, संतृप्त धारा। और यहाँ पे अपन बात करते हैं तो इसमें कौन सा होगा, I L, load धारा। तो यहाँ पे अपना ये क्या है, कॉम्प्लिकेटेड नेटवर्क है जिसके दो टर्मिनल है और लोड प्रतिरोध, लोड प्रतिबाधा आपने जुड़ी हुई है वहाँ पे एंड में। तो यहाँ पे हमें करना क्या है, इससे कॉम्प्लिकेटेड नेटवर्क के अंतर्गत हमें करना यह है कि हमें I L यानी कि इस प्रकार हमें यहाँ पे Thevenin करंट फाइंड करनी पड़ेगी इस, इस थ्योरम के द्वारा, यानी कि इस सर्किट के द्वारा। और फिर इस सर्किट के द्वारा जो हम करंट का मान निकालेंगे ना, उस करंट को अपन एक तो अलग अलग यानी कि अपने पास जो सर्किट आएंगे हमारे पास ई इक्विवेलेंट और जेड इक्विवेलेंट के रूप में हम उसको अलग अलग वैल्यू निकालेंगे और ये फाइंड करेंगे कि हमारे पास जो ये सर्किट है इसको अपन टुकड़ों में तोड़ के लिख सकते हैं, जिस प्रकार हमने ई इक्विवेलेंट और जेड इक्विवेलेंट को डिफाइंड किया है। तो आइए चलते हैं, शानदार तरीके से समझेंगे, अल्टीमेट तरीके से समझ में आएगा। और ये हमारे पास क्या है, कॉम्प्लिकेटेड नेटवर्क है। इस नेटवर्क के हम I S और I L का मान यहाँ पे अपन फाइंड करेंगे, ठीक है। तो चलते हैं अपन यहाँ पे, और अपन को देखो वैसे फाइंड करना है ना, वो अपन को I L करना है, आपको पता हो तो या, क्योंकि हमने यहाँ पे बताया था कि हमारे पास जो I L है वही क्या है हमारे पास Thevenin करंट है, और मैंने आपको बताया था लोड धारा भी है और साथ में Thevenin करंट भी हमने पिछले पीछे जो अपने डायग्राम बनाया था उसमें आपको समझा दिया था मैंने इसमें, ठीक है। तो अब चलते हैं आगे और शानदार तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे अगर अपन I S की वैल्यू अगर कैलकुलेट करें तो किस प्रकार करेंगे, देखो ध्यान से देखना। यहाँ पे अगर अपन I S की वैल्यू कैलकुलेट करें तो किस प्रकार करेंगे, यहाँ पे अपन सिंपल ओम का नियम लगाते हैं किसमें, यहाँ पे फर्स्ट लूप में ये हमारे पास फर्स्ट हो गया, ये हमारे पास सेकंड हो गया, इस प्रकार देखा जाए तो, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट सेकंड का अपन यहाँ पे नहीं लगाएंगे, क्यों नहीं लगाएंगे आपको समझ आए, समझ में आएगा, अभी दो मिनट रुको आप। यहाँ पे देखो V बराबर I R का अपन यहाँ पे नियम लगाते हैं तो I बराबर हमारे पास क्या हो गया, V अपॉन में आर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे अपन बात करते हैं, हम यहाँ पे अगर इस परिपथ की बात करते हैं तो यहाँ पे जब अपन ओम का नियम लगाते हैं, देखो ध्यान से देखना, तो हमारे पास I S की वैल्यू क्या आती है, तो देखो I S क्या है, we upon में आर, यानी कि वोल्टेज हमारे पास कितना है, वोल्टेज हमारे पास हो जाएगा ई, ठीक है, ई एस दे दो या ई दे दो, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। हमारे पास वोल्टेज कितना हो जाएगा, ई हो जाएगा, और अपॉन में बात करते हैं आर की। अब यहाँ पे प्रतिरोध कैसे फाइंड करेंगे, यहाँ पे लूप नंबर फर्स्ट और सेकंड नहीं लगाएंगे, यहाँ पे इस पूरे लूप के लिए बात कर रहे हैं अपन, ए टर्मिनल से बी टर्मिनल यहाँ तक पूरे की बात कर रहे हैं। तो यह पूरे में अगर अपन ओम का नियम लगाते हैं तो देखो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे प्रतिरोध फाइंड करना पड़ेगा, रेजिस्टेंस फाइंड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो सिंपल सी बात है, हमारे पास जेड एस और जेड वन देख सकते हो आप, जेड एस और जेड वन हमारे पास दोनों श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। और देखो श्रेणी क्रम में और समांतर क्रम में कंफ्यूजन रहता है बच्चों को बहुत ही ज़्यादा। हम यहाँ पे पता कैसे लगाएं कि हमारे पास ये श्रेणी क्रम में है और ये समांतर क्रम में है, उसका भी एक इलाज है। क्या करो, देखो ये प्लस माइनस कैसे अपन डिफाइन करते हैं, जिस प्रकार हमारे पास देखिए ये उच्च विभव वाला सिरा है, ये हमारे पास निम्न विभव वाला। तो देखो किस प्रकार, देखो यहाँ पे ये प्लस माइनस, ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस मैंने बता रखा है पहले से ही, ठीक है। तो यानी कि अपन यहाँ पे श्रेणी क्रम और समांतर कैसे देखते हैं, यदि हमारे पास यदि हमारे पास देखो अगर दोनों विपरीत सिरे यहाँ पे मौजूद हैं तो हमारे पास श्रेणी क्रम में है, और यदि दो समान सिरे हमारे पास मौजूद होंगे तो हमारे पास वो कैसे होंगे, समांतर क्रम में जुड़े होंगे। ये अपन को ट्वेल्थ क्लास में भी समझा दिया था, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे अगर बात करते हैं अगर टोटल रेजिस्टेंस की, टोटल प्रतिबाधा की, टोटल इंपिडेंस की, तो यहाँ पे देखो इस पूरे सर्किट की बात कर रहे हैं अपन, यानी कि इसके या यानी कि फर्स्ट लूप में, यानी कि इसमें भी बात कर रहे हैं अपन, पूरे सर्किट के लिए बात कर रहे हैं, ठीक है। ये हमारे पास पूरा क्या हो जाएगा, हमारा Thevenin सर्किट हो जाएगा, इसलिए अपन पूरे सर्किट पूरे परिपथ के लिए बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे अपन बात करते हैं आर के लिए, तो देखो ध्यान से देखना एक बार, यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा जेड एस प्लस में जेड वन, क्यों, क्योंकि ये दोनों आपस में श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, ठीक है। उसके बाद में अगर अपन यहाँ बात करें, देखो ध्यान देखना, ये क्या हमारा प्लस माइनस, तो माइनस प्लस, तो यानी कि देखो जेड टू और जेड एल भी हमारे पास श्रेणी सॉरी श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। तो देखो ना यहाँ पे क्या करेंगे अपन, जेड टू प्लस में जेड एल, ठीक है। लेकिन देखो ध्यान से, हमारे पास जो जेड थ्री है, देखो ये प्लस, ये प्लस, ये माइनस और ये माइनस, यानी कि जेड थ्री है वो जेड टू और जेड एल के समांतर क्रम में जुड़ा हुआ है। तो इस पर क्या करेंगे, यहाँ पे देखो जेड थ्री का कर देंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई, अपॉन में क्या करेंगे हमारे पास जेड वन प्लस में जेड टू प्लस में जेड थ्री। अब ऐसा क्यों किया है, क्योंकि आपको पता होगा हमारे पास जो समांतर क्रम का फॉर्मूला होता है, क्या होता है समांतर क्रम का फॉर्मूला। अगर मैं यहाँ पे बताऊँ आपको, अगर आर वन और आर टू प्रतिरोध के लिए, आर वन अगर are to प्रतिरोध के लिए अपन बात करें, यहाँ पे बता देता हूँ मैं, यहाँ पे अगर आर वन व are to प्रतिरोध के लिए बात करें समांतर क्रम का फॉर्मूला, तो क्या होता है R one multiply R two, उसी प्रकार आर वन प्लस में are to. इसी प्रकार देखो यहाँ पे भी अपन ने क्या किया है, यहाँ पे भी अपन ने सिंपल इसी मेथड का फॉलो किया है। और देखो अगर अपन देखो जेड टू और जेड एल को अपन सिंपल are मान लेते हैं और जेड जेड टू हमारे पास क्या हो जाएगा, जेड थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पे अपन क्या करते हैं, सिंपल उस फॉर्मूले का उपयोग करते हैं। तो देखो आर वन आर टू यानी कि जेड थ्री मल्टीप्लाई में Z two plus Z three और अपॉन में तीनों का जोड़ दिया। तो यानी कि इस प्रकार हमने I S की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे अगर और थोड़े कैलकुलेशन अपन सोल्व करते हैं तो हमारे पास क्या आएगा, देखो ध्यान देखना, थोड़ा सा ध्यान समझने की कोशिश करना। हमारे पास क्या हो जाएगा, एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम लेंगे ये ऊपर चल जाएगा, यानी कि देखो जेड वन प्लस में जेड टू प्लस में जेड थ्री ये हमारे पास है। तो ये Z two plus Z three Z L है हमारे पास, जेड थ्री थोड़ी है, जेड एल आएगा, जेड वन नहीं आएगा, और यहाँ पे जेड वन नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा जेड थ्री। तो जेड थ्री जेड टू और जेड एल। तो यहाँ पे देखो जेड थ्री है ही, जेड एल कर देते हैं इसको, और मल्टीप्लाई में आ जाएगा हमारे पास ई, और अपॉन में क्या आ जाएगा देखो हमारे पास, ये हमारे पास क्या हो जाएगा जेड एस प्लस में जेड वन, और मल्टीप्लाई में हमारे पास क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा देखो जेड टू प्लस में जेड थ्री और प्लस में जेड एल, ये हमारे पास है। और ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास प्लस में ही तो है, ये हमारे पास मल्टीप्लाई में थोड़ी है, ये हमारे पास प्लस में है, और क्या है जेड थ्री और जेड टू प्लस में जेड एल है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ये हमारे पास वैल्यू आ गई। तो ये अपन कह सकते हैं हमारे पास I S की वैल्यू है, समीकरण नंबर एक, इसको अपन नाम दे सकते हैं। लेकिन अब बात करते हैं अपन I L current के लिए। तो I L current अपन कैसे फाइंड करेंगे, I L current find करने के लिए हमें धारा विभाजन नियम लगाना पड़ेगा। और धारा विभाजन नियम क्या कहता है कि जिस यानी कि इस लूप की मतलब फिक्स इस लूप की बात करेंगे, फिर I L की बात करेंगे तो I L बात करेंगे अपन इस लूप की, तो यहाँ पे देख सकते हो आप हमारे पास क्या आ जाएगा, ओम का नियम, ओम का नियम नहीं, धारा विभाजन नियम लगाएंगे यहाँ पे, करंट डिवीजन मेथड। तो यहाँ पे करंट डिवीजन मेथड क्या कहता है कि जिस लूप में अपन आप धारा विभाजन नियम लगाते हो तो उस लूप के अंतर्गत यानी फर्स्ट लूप में और सेकंड लूप में अन्योन्य जो हमारे पास प्रतिबाधा है जेड थ्री, उसका अपन ऊपर उसको ऊपर लिख देंगे, और हमारे पास टोटल इंपीडेंस कितना है यहाँ पे जेड थ्री जेड टू और जेड एल, ये हमारे पास टोटल इंपीडेंस है। तो उसको अपन फाइंड करते हैं, देखना थोड़ा ध्यान से देखना। अब यहाँ पे यदि अपन I L की I L का कैलकुलेशन करते हैं, यदि I L धारा निकालते हैं तो आपको पता है, मैं डायग्राम दिखाना चाहता हूँ आपको यहाँ पे एक बार। I L इसकी बात करेंगे अपन, तो यहाँ पे अगर अपन इस लूप की बात करते हैं केवल इसकी, क्योंकि I L केवल यहाँ पे बह रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे बात करते हैं I L के लिए, तो I L के लिए आपको पता है कि हमारे पास धारा विभाजन नियम का उपयोग करना पड़ेगा। तो यहाँ पे लिखते हैं अपन किसके नियम से, धारा विभाजन नियम से, धारा विभाजन नियम से, ठीक है, धारा विभाजन नियम से, करंट डिवीजन मेथड से। तो यहाँ पे आप लगाना इसको एक बार। करंट डिवीजन मेथड क्या कहता है, हमारे पास फर्स्ट एंड सेकंड लूप में जो अन्योन्य प्रतिबाधा होती है जेड थ्री, तो जेड थ्री हो जाएगा, ठीक है, यानी जेड थ्री अपॉन में हमारे पास क्या है, उस लूप के अंतर्गत, उस लूप के अंदर टोटल कितनी है, देखो जेड थ्री जेड टू और जेड एल कर दो टोटल, कितना हो जाएगा जेड थ्री प्लस में जेड टू प्लस में जेड एल। मल्टीप्लाई में क्या होता है, मल्टीप्लाई में हमारे पास जो फर्स्ट लूप के अंदर करंट है, फर्स्ट लूप में जो करंट अपन I S निकाला है उसको अपन बात करते हैं, तो I S हमारे पास हो जाएगा ये, ठीक है। तो यहाँ पे अपन बात करते हैं सिंपल, देखो अपन इसको निकालते हैं आगे अब, तो यहाँ पे I S की वैल्यू रख देंगे, यहाँ पे I S की वैल्यू रख देंगे, तो यहाँ पे रखो, सामने रख दो, तो यहाँ पे जेड थ्री अपॉन में क्या हो जाएगा, जेड थ्री प्लस में जेड टू प्लस में जेड एल हो जाएगा, और मल्टीप्लाई में हमारे पास क्या है, मल्टीप्लाई में देखो आप देख सकते हो हमारे पास वैल्यू ये है हमारे पास, देखो जेड एल प्लस में जेड टू प्लस में जेड थ्री मल्टीप्लाई में ई है, और अपॉन में जेड एस प्लस में ये है हमारे पास। तो लिख देते हैं इसको देख देख के यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर इसको अपन नीचे कर दें तो ही सही रहेगा, ठीक है। मैं लिख दूंगा, वैसे कोई दिक्कत नहीं है, आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए। यहाँ पे देखो क्या जाएगा, देखो जेड थ्री प्लस में जेड टू प्लस में जेड एल, ठीक है, और मल्टीप्लाई में हमारे पास आएगा ई। अपॉन की बात करते हैं, हमारे पास क्या आएगा, जेड एस प्लस में जेड वन, और मल्टीप्लाई में हमारे पास है जेड टू प्लस में जेड थ्री प्लस में जेड एल, ठीक है, और प्लस में हमारे पास Z three Z two plus में जेड एल, ये हमारे पास है। तो ये आपको दिख नहीं रहा है, इसको अपन इधर कर देते हैं। तो हमारे पास क्या आ गया, ये हमारे पास आ गया जेड जेड टू प्लस में जेड एल लास्ट में। तो यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ पे ये हमारे पास इससे कैंसिल हो जाएगा। ध्यान से देखो भाई, ध्यान से देखने की कोशिश करो, ये इससे कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास बचेगा कि यहाँ पे अपन I L की वैल्यू अगर बात करें तो हमारे पास बचेगा देखो ई जेड थ्री अपॉन में अगर बात करें अपन तो हमारे पास आ जाएगा, देखो ध्यान देखना, जेड एस प्लस में जेड वन मल्टीप्लाई में जेड टू प्लस में जेड थ्री प्लस में जेड एल प्लस में Z three Z two plus में जेड एल, ये हमारे पास I L आ गया, अर्थात ये हमारे पास Thevenin करंट आ गया। लेकिन लेकिन अगर आप थोड़ा याद करो, लेकिन आप थोड़ा अगर याद करो तो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। जब हमने शुरू शुरू में डायग्राम पढ़ा था तो वहाँ पे अपन ने क्या पढ़ा था, इस प्रकार का पढ़ा था कुछ, कि हमने I T H या फिर I L दोनों की बात बराबर ही है, I T H यानी कि Thevenin करंट है या फिर लोड करंट है, इसकी जो वैल्यू कितनी आई थी हमारे पास है, ई इक्विवेलेंट अपॉन में क्या आया था, आर इक्विवेलेंट प्लस में जेड इक्विवेलेंट आया था, ये आया था, आपको याद हो तो, यानी कि ये आपको याद हो तो ये हमारे पास आया था, ये था कि और था कुछ, आप याद करो, ये नहीं था भाई साहब, ये नहीं था, आर इक्विवेलेंट प्लस में जेड एल था, यहाँ पे जेड एल था। तो इस फॉर्म के रूप में, यानी कि इस रूप में, यानी कि समझो इसको यहाँ पे लिखते हैं अपन, वापस लिखते हैं, देखो I L is equal to, या फिर अपन लिख सकते हैं I T H Thevenin theorem, Thevenin current, sorry Thevenin current. तो यहाँ पे अपन इसको इस प्रकार लिख सकते हैं कि देखो ध्यान से देखना, ई इक्विवेलेंट अपॉन में हमारे पास आर इक्विवेलेंट प्लस में जेड एल। आप देखो, आप वीडियो को पीछे करके देख सकते हो, हमने स्टार्टिंग में यही फॉर्मूला आपको लिखाया था, I L या I T H का जो फॉर्मूला होगा ई इक्विवेलेंट अपॉन में आर इक्विवेलेंट प्लस में जेड एल होगा। तो यहाँ पे अपन क्या कर सकते हैं, देखो समझना एक बार बात को, यहाँ पे जो I L है ना, इसको, इस I L को अपन यहाँ पे इस फॉर्म में लाने के लिए कुछ कार्यविधि करेंगे अपन, उसको समझना थोड़ा सा ध्यान से।
और क्या करेंगे, बस वही समझने की बात है, वही समझने की बात है। तो यहाँ पे देखो ध्यान देखना, अब यहाँ पे इसको अपन यहाँ पे बीच में लाइन खींच देते हैं यार। देखो अगर कैलकुलेशन बड़ी होती है तो अपन उसको आराम से कर सकते हैं लाइन खींच के। तो यहाँ पे देखना, यहाँ पे देखना हमारे पास क्या हो जाएगा। देखो हमारे पास जो I L है वो क्या है, हमारे पास ये है, क्या है, ई जेड थ्री अपॉन में हमारे पास, ठीक है। तो इसको करने के लिए मैं कुछ करता हूँ यहाँ पे कैलकुलेशन, देखो ध्यान से। अगर यदि अगर यदि अपन यहाँ को यहाँ पे इससे मल्टीप्लाई करते हैं इसको, देखो ध्यान देखना तो क्या होता है हमारे पास, देखो ध्यान से। तो इसको अपन यहाँ पे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। देखो अगर अपन यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखना थोड़ा सा ध्यान से मैं किस प्रकार मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। यहाँ पे ये हमारे पास जेड एस प्लस में जेड थ्री है, ये देखो आप जेड एस प्लस में जो जेड वन है ना, इसको मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ किसके साथ, इस जेड थ्री के साथ। समझो एक बार बात को, समझना एक बार, इस जेड थ्री के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। उसके बाद में मैं यहाँ पे देखो प्लस लगाता हूँ और यहाँ पे बात करते हैं अपन जो जेड एस प्लस में जो जेड वन बच गया हमारे पास, इसको मैं मल्टीप्लाई करता हूँ साथ में, कंबाइंड में बात करता हूँ किसके साथ, इसे जेड टू प्लस में जेड एल के साथ में, ठीक है। क्यों किया है अभी समझ में आ जाएगा, थोड़ा सा धैर्य रखो। क्या किया है ये तो मेरे आपको मेरे साथ समझ में आया होगा कि हमने क्या किया यहाँ पे, कि जो Z S Z L Z one है हमारे पास, इसको मल्टीप्लाई करते हैं जेड थ्री से, ठीक है, कर सकते हैं अपन, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे जेड एस प्लस में जेड वन है ना, उसको मल्टीप्लाई किया है अपन ने जेड टू जेड एल से, सही है, कोई दिक्कत नहीं है। और हमारे पास प्लस में क्या है हमारे पास, Z three Z two plus में जेड एल है। अब अपन क्या कर सकते हैं, देखो ध्यान देखना, अब यहाँ पे अपन ये कर सकते हैं कि इसमें जेड टू और जेड एल दोनों में से कॉमन ले सकते हैं, इसलिए मैंने बनाया था, बस कैलकुलेशन को सिंपल करने के लिए बनाया भाई। देखो जो भी काम करेंगे कैलकुलेशन सिंपल बनाने के लिए करेंगे अपन। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखो जेड एस प्लस में जेड वन, ठीक है, और जेड थ्री आ गया, प्लस में यदि हम यहाँ पे जेड टू प्लस में जेड एल अपन कॉमन लेते हैं, कॉमन लेते हैं तो आप देखना हमारे पास क्या बन जाएगा, देखो ये बन जाएगा जेड एस प्लस में जेड वन प्लस में जेड थ्री, ये बन जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो यदि अपन यदि अपन यहाँ पे देखा थोड़ा सा ध्यान से, Z S Z one Z three अगर अपन दोनों में से कॉमन लेते हैं, यदि अपन बात करें हमारे पास जो जेड एस है और जेड वन है और जेड थ्री है हमारे पास, यदि अपन इस दोनों में से कॉमन लेते हैं तो हमारे पास क्या बचेगा, यहाँ पे अपने पास बचेगा, देखो आप खुद देखना ध्यान से, अपन ये क्यों कर रहे हैं अभी आपको समझ में आएगा, थोड़ी देर रुक जाओ भाई, देखो समझ में आपको सब कुछ आएगा, एक एक चीज़ समझाऊंगा मैं आपको। देखो थ्योरम काफ़ी शानदार है इसलिए बता रहा हूँ मैं आपको। तो यहाँ पे देखो ये Z one Z S Z Z S Z one और जेड थ्री इन दोनों में से कॉमन ले लिया भाई साहब बाहर। तो हमने क्या करा, ई जेड थ्री अपॉन में कर दिया, देखो जेड एस प्लस में जेड वन प्लस में जेड थ्री, इसको ले लिया बाहर, ठीक है। तो यहाँ पे बचेगा क्या हमारे पास, देखो इसको लिख लेते हैं पहले, यानी कि देखो जेड टू प्लस में जेड एल तो बिल्कुल बच गया सेफ, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ से इसको उठा लिया। उसके साथ ये बचा हमारे पास, इस यहाँ पे तो ये कॉमन आ ही नहीं रहा, तो कॉमन नहीं आ रहा तो अपन क्या कर देते हैं, इसका डिवाइड कर देते हैं यहाँ पे, इस प्रकार करते हैं भाई। देखो अपॉन में कर देंगे जेड एस प्लस में जेड वन प्लस में जेड थ्री, कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे यहाँ पे कोई दिक्कत थोड़ी है आपको, बिल्कुल शानदार तरीके से समझा रहा हूँ मैं आपको। तो यहाँ पे देखो फिर I L का जो मान है इज इक्वल टू में हमारे पास क्या आएगा, देखो ये हमारे पास डिवाइड में ई जेड थ्री अपन में डिवाइड में, तो इसको अपन इस प्रकार लिख सकते हैं कि देखो ध्यान से ई जेड थ्री अपॉन में जेड एस प्लस में जेड वन प्लस में जेड थ्री, इसको इस प्रकार लिख दो या फिर ऐसे लिख दो, बात तो बराबर ही है, बात तो बराबर ही है। अपॉन में बात करते हैं, देखो ये हमारे पास जेड टू जेड एल है, ठीक है, ये दोनों प्लस में है, तो इसको कैसे भी लिख दो आप, यानी कि देखो जेड एल और प्लस में हम बात करते हैं अंदर की साइड में जेड टू प्लस में हमारे पास क्या आ जाएगा, जेड थ्री मल्टीप्लाई में जेड एस प्लस में जेड वन अपॉन में बात करते हैं, देखो जेड एस प्लस में जेड वन प्लस में जेड थ्री। अब देखो ध्यान से, ये यहाँ पे अपने पास, अब देखो इस फॉर्म में हमने इसको बना दिया है। अब ये क्यों बनाया है, कैसे बनाया है, वो बात की बात है, बस केवल ये बताओ कि यहाँ तक की जो कैलकुलेशन है आपको समझ में आई या नहीं आई। मेरे हिसाब से कैलकुलेशन में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। वैसे अपन इसका एक बार रिवीजन वापस कर देंगे, कर देंगे भाई एक बार वापस रिवीजन, ठीक है। तो फिर उसके बाद में देखो एक चीज़ समझो, यहाँ पे अपन ने ये क्यों बनाया है, यहाँ पे कारण, यहाँ पे क्वेश्चन उठता है कि हमने इसको क्यों बनाया है, क्यों बनाया है और कैसे बनाया है वो तो आपको पता चल गया, लेकिन क्यों बनाया है वो बताता हूँ आपको। अब यहाँ पे देखो अपन को क्या करना है कि हमें I L बराबर ई इक्वलेंट अपॉन में आर इक्वलेंट प्लस में जेड एल, इस फॉर्म में हमें इसको बनाना था, क्योंकि हमें शुरू में फाइंड किया था हमने I L का मान, यानी कि I T H Thevenin current या I L load current का जो मान है हमारे पास ई इक्विवेलेंट अपॉन में आर इक्विवेलेंट प्लस में जेड एल के रूप में है। तो आप यहाँ पे देखो ध्यान से, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे देखो ये, ये काम कर रहा है हमारे पास किसका, ये काम कर रहा है हमारे पास ई इक्विवेलेंट का, समझो बात को, ई इक्विवेलेंट का ये काम कर रहा है जेड एल का, और ये पूरा काम कर रहा है हमारा किसका, आर इक्विवेलेंट का। तो बस इसी के लिए अपन ने इसी फॉर्म में बनाने के लिए अपन ने यहाँ पे देखो इसको इस प्रकार बनाया है, और जो कैलकुलेशन है वो आपको समझ में आनी चाहिए। आप इसमें ये कहोगे कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमें ऐसा करना पड़ेगा, तो ये आप क्या करोगे, प्रैक्टिस करोगे ना तभी तो पता चलेगा, प्रैक्टिस करोगे तभी तो पता चलेगा। तो यहाँ पे प्रैक्टिस करनी पड़ेगी आपको, और फिर आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको सिंपल इस कैलकुलेशन को यहाँ पे इस प्रकार सोल्व करना पड़ेगा। साफ सी बात है, बिल्कुल सीधी सी बात है। तो यहाँ पे हमने जेड, यहाँ पे ई इक्विवेलेंट का मान ये है हमारे पास, ठीक है, और जेड इक्विवेलेंट का मान हमारे पास ये है। तो ये क्या करते हैं अपन यहाँ पे देखो, सुनो एक बार, हम यहाँ पे सिंपली अपन यहाँ पे देखो ई इक्विवेलेंट का मान लिख लेते हैं, तो कितना आएगा देखो ई जेड थ्री अपॉन में जेड एस प्लस में जेड वन प्लस में जेड थ्री, और हमारे पास जो आर इक्विवेलेंट का मान है या जेड इक्विवेलेंट का मान, एक ही बात है, आर इक्विवेलेंट या जेड इक्विवेलेंट, तो हमारे पास क्या हो जाएगा जेड टू प्लस में Z three Z S plus में जेड वन अपॉन में जेड एस प्लस में जेड वन प्लस में जेड थ्री। तो हम यहाँ पे देखो नो, यहाँ पे क्या करना पड़ेगा आपको, देखो ई इक्विवेलेंट का मान ये आ रहा है हमारे पास और जेड इक्विवेलेंट का या जेड इक्विवेलेंट या आर इक्विवेलेंट का मान ये आ रहा है। अब देखो हम क्या करेंगे, इसके बाद में हम हमने क्या कहा था आपसे, वहाँ पे समझना आर इक्विवेलेंट और जेड इक्विवेलेंट क्या है हमारे पास, आर इक्विवेलेंट या, या हमारे पास ई इक्विवेलेंट क्या है, तुल्य वोल्टता है जब हमारे पास निर्गत सिरे खुले हों, ठीक है। उसी प्रकार अपन बात करते हैं आर इक्विवेलेंट या जेड इक्विवेलेंट। यहाँ पे देखो आर इक्विवेलेंट बराबर लेते हैं जेड इक्विवेलेंट के, ठीक है, वही बात है, सेंस वही है आर इक्विवेलेंट और जेड इक्विवेलेंट का। तो यहाँ पे क्या है जेड इक्विवेलेंट, जब निर्गत सिरे खुले हों हमारे पास तुल्य प्रतिबाधा होती है। तो अब देखो क्या करेंगे अपन, दो केस लेंगे और दोनों केसों में एक केस में ज्ञात करेंगे अपन ई इक्विवेलेंट का मान और, और एक केस में ज्ञात करेंगे आर इक्विवेलेंट या जेड इक्विवेलेंट का मान। और यदि जो अपन वैल्यू निकालेंगे ई इक्विवेलेंट और जेड इक्विवेलेंट की, अगर वो वैल्यू सेम आ गई हमारे पास, ये जो अपन ने निकाली है अभी सेम आ गई, तो ये समझ लेना हमारी जो Thevenin प्रमेय है वो सत्य है, प्रूफ है हमारे पास कि हम ऐसा कर सकते हैं कि कोई भी सर्किट को अपन किसी भी सर्किट को अपन किसके रूप में जेड इक्विवेलेंट ई इक्विवेलेंट के रूप में चेंज कर सकते हैं। आगे चलते हैं। अब देखो ये हमारे पास अभी तक आपको 50% समझ में आया है, 50% समझ में आया है, लेकिन जब अपन अब केस करेंगे दोनों तो आपको 100% समझ में आएगा और अपन ये पूरी कैलकुलेशन को दोबारा समझेंगे एकदम शानदार तरीके से, और हमने ये सीखेंगे कि कैसे हमने क्यों किया, कैसे किया, दोबारा समझेंगे दोबारा। लेकिन अभी यहाँ पे थोड़ा अब थोड़ा सा ध्यान आप हटाओ यहाँ से और चलते हैं अपन केस फर्स्ट पे और सेकंड पे चलते हैं। अब देखो अपना जो काम अभी किया है अपन ने, जो मेहनत अभी अपन ने की है उसका अपन को अब फल मिलेगा। तुल्य वोल्टता यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, तुल्य वोल्टता हमारे पास क्या है, ई इक्विवेलेंट है, इस प्रकार लिख सकते हैं, और यहाँ पे तुल्य प्रतिबाधा जेड इक्विवेलेंट, ठीक है, इस प्रकार आप इसको लिख सकते हो। तो यहाँ पे आप देखो ई इक्विवेलेंट और जेड इक्विवेलेंट की वैल्यू अपन निकालेंगे और जो वैल्यू अपन ने अभी कंपैरिजन के माध्यम से निकाली थी ई इक्विवेलेंट और जेड इक्विवेलेंट की, अगर वो सेम आएगी ना तो हम कह सकते हैं कि हमारे पास थ्योरम शानदार है, समझ में आ गई हमारे, ठीक है। तो अब देखते हैं तुल्य वोल्टता क्या था। मैंने आपको वहाँ पे चीख चीख के बताया था कि आप सुन लो, समझ लो इसको, कि मैंने कहा था ई इक्विवेलेंट क्या है, निर्गत सिरे पर मापित तुल्य वोल्टता है जब निर्गत सिरे खुले हों। तो आइए आइए भाई क्या कहना है अपन, यहाँ पे जो ई इक्विवेलेंट है हमारे पास ये क्या है, हमारे पास ये है कि जब निर्गत सिरे खुले हों, निर्गत सिरे खुले हों, ठीक है, बिल्कुल सही है, पकड़ना इस पॉइंट को, निर्गत सिरे खुले हों, तो समझना इसको, देखना आप अपन डायग्राम कैसे बनाते हैं। हमारा डायग्राम ये था क्या, आप बताओ, हमारा डायग्राम ये था क्या, ये इस प्रकार था क्या, देखना आप, ठीक है, ये डायग्राम इस प्रकार था और यहाँ पे बीच में हमने जेड थ्री भी जोड़ रखा था। ठीक है, ये हमारे पास क्या जेड वन हो गया, ये हमारे पास हो गया जेड टू और ये हमारे पास हो गया जेड थ्री। ठीक है, अब देखना, अब यहाँ पे अपन क्या कर रहे हैं, देखो ध्यान देखना, ये हमारे पास प्लस है, ये माइनस है, ये हमारे पास ई है, ये हमारा डायग्राम बन गया। ठीक है, ये डायग्राम बन चुका है हमारा। ठीक है, तो ये डायग्राम हमारा बन चुका है, कोई दिक्कत थोड़ी है। अब देखो ध्यान से, यहाँ पे अपन क्या करते हैं, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास जेड एस है। अब देखना ध्यान से, थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश करोगे ना तो शानदार तरीके से समझ में आएगा। यहाँ पे आपको, यहाँ पे क्या करते हैं, देखो ये प्लस है, ये माइनस है, ये प्लस है, ये माइनस है, ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, सही है। यहाँ पे क्या कर रहे हैं अपन, तुल्य वोल्टता क्या होती है, इक्विवेलेंट क्या होता है, इक्विवेलेंट वह होता है जब निर्गत सिरे खुले होते हैं। तो हमने क्या कर दिए, निर्गत सिरे खोल दिए, निर्गत सिरे खोल दिए तो निर्गत सिरे पर मापित वोल्टता इक्विवेलेंट होती है हमारे पास। ठीक है, हमने यहाँ पे निर्गत सिरा खोल दिया तो आप देख सकते हो हमारे पास जो ए बी है हमारे पास ओपन टर्मिनल यानी खुले परिपथ की भांति काम करेगा। और यदि खुले परिपथ की भांति काम करेगा तो आपको पता है खुले परिपथ में करंट फैल, करंट का संचरण नहीं होता, करंट का प्रवाह नहीं होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जब यहाँ पे अपन ने विद्युत स्रोत लगा रखा है तो यहाँ पे अगर करंट जाएगा तो यहाँ से गया, यहाँ ये पहले सर्किट में तो करंट बहेगा, लेकिन जैसे ही ये सर्किट सेकंड में जाएगा तो आपको पता है करंट हमारे पास ये फ्लो हो ही नहीं पाएगा। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे सर्किट को ओपन कर रखा है। अर्थात अपन बात करते हैं यहाँ पे जो जेड टू है हमारे सर्किट में, हमारे पास जो जेड टू सर्किट में है वो तो यहाँ पे खुले परिपथ की भांति काम कर रहा है, यानी कि जेड टू का हमारे सर्किट में कोई भी काम नहीं है। यानी कि अपन लिख सकते हैं यहाँ पे कि हमारे पास इस परिपथ में जेड टू अर्थहीन है। अर्थहीन है मतलब क्यों, क्यों अर्थहीन है? क्योंकि वहाँ पे खुला परिपथ मौजूद है, खुला परिपथ मौजूद है। ठीक है, आगे बिल्कुल बात समझ में कोई दिक्कत थोड़ी है इसमें। तो यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे अपन बात करते हैं, हमें ई इक्विवेलेंट ज्ञात करना है। तो ई इक्विवेलेंट अपन ज्ञात कर नहीं सकते ए बी पर, क्योंकि हमारे पास खुले परिपथ हो गए, खुला परिपथ हो गए। लेकिन आप देख सकते हो हमारे पास देखो ये क्या है, हमारे पास ई इक्विवेलेंट यहाँ पे है, यहाँ पे निकालना है। अगर अपन यहाँ पे देखो ये अपन इसको ए डैश नाम दे दें और बी डैश नाम दे दें, ए डैश और बी डैश पर भी तो ज्ञात कर सकते हैं। कैसे? क्योंकि आपको पता है श्रेणी क्रम में धारा समान रहती है और समांतर क्रम में वोल्टता समान रहती है, वोल्टेज समान रहते हैं। तो यहाँ पे अगर ए बी पर जो वोल्टता आएगी वो हमारे पास ए डैश और बी डैश पर आएगी। तो इसलिए अपन क्या करते हैं, ए डैश बिंदु और बी डैश बिंदु पर अर्थात जेड थ्री पर, जेड थ्री पर अपन क्या करते हैं, वोल्टता की गणना गणना करते हैं, यानी कि वोल्टता ई इक्विवेलेंट का मान निकालते हैं। क्यों निकालते हैं? क्योंकि समांतर क्रम में वोल्टता समान होती है, यानी कि जो वोल्टता ए बी पर होगी वही वोल्टता ए डैश बी डैश पर, यानी कि जेड थ्री पर होगी। तो यहाँ पे अपन बात करते हैं तो जेड थ्री पर वोल्टता ई इक्विवेलेंट का मान निकालने पर तो आपको पता है वी बराबर क्या होता है, I R. We बराबर क्या होता है, I R. और यहाँ पे देखो अपन को आई की वैल्यू चाहिए, भाई आई की वैल्यू तो चाहिए यहाँ पे, तो आई बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास, आई बराबर हो जाएगा वी अपॉन में आर. तो यहाँ पे सर्किट की बात करते हैं तो देखो वी का मान कितना है ई, और आर का मान अपन देखें तो देखो आप देख सकते हो अब यहाँ पे जेड वन, जेड थ्री और जेड एस है, क्योंकि जेड टू तो यहाँ पे अर्थिहीन है, तो हमारे पास देखो ये सारे श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, तो जेड एस प्लस में जेड वन प्लस में जेड थ्री, ये तो हो गया आई का मान, ठीक है। अब हमें चाहिए ई इक्विवेलेंट का मान, तो यहाँ पे देखो ई इक्विवेलेंट बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा, आई इंटू आर. तो आई हमारे पास कितना हो जाएगा, देखो ई अपॉन में बात करते हैं हमारे पास कितना हो जाएगा, जेड एस प्लस में जेड वन प्लस में जेड थ्री। अब आर का मान क्या होगा, आर का मान ये होगा कि जिस, जिस बिंदु पर यानी कि जिस प्रतिरोध पर अपन, जिस प्रतिबाधा पर अपन ई इक्विवेलेंट का मान निकाल रहे हैं वो हमारे पास वैल्यू होगी आर का मान। तो आर का मान कितना हो जाएगा हमारे पास, जेड थ्री। तो यहाँ पे ई इक्विवेलेंट का हमारे पास कितना आ गया मान, ये आ गया हमारे पास ई इक्विवेलेंट बराबर ई जेड थ्री अपन में जेड वन प्लस में जेड, जेड एस प्लस में जेड वन प्लस में जेड थ्री। तो अब यहाँ पे देखो अपन कैलकुलेशन को पूरा कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि हमारे पास जो पीछे वैल्यू आई थी वो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारे पास सेम आई थी, इसी प्रकार की वैल्यू आई थी। यहाँ पे आप देख सकते हो ई इक्विवेलेंट बराबर क्या आ गया हमारे पास, E into Z three upon में जेड एस प्लस में जेड वन प्लस में जेड थ्री। ये कैसे आया, मैंने बिल्कुल शानदार तरीके से आपको समझा दिया है। उसी प्रकार अपन देखो तुल्य प्रतिबाधा की बात करते हैं जेड इक्विवेलेंट की, तो वही कंडीशन फॉलो करेंगे जो मैंने आपको बताई थी। हमारे पास क्या है, देखो जब अपन यहाँ पे जेड इक्विवेलेंट ज्ञात करते हैं ना, तो आपको यहाँ पे नोट लिखना पड़ेगा, एक शानदार तरीके से नोट लिखना पड़ेगा, और उस नोट की सहायता से अपन को समझनी पड़ेगी इस थ्योरम को। कैसे, जब यहाँ पे अपन सर्किट में देखो ध्यान देखना, अपन जेड इक्विवेलेंट का मान निकालते हैं तो देखना जेड इक्विवेलेंट क्या होता है। जेड इक्विवेलेंट हमारे पास तुल्य प्रतिबाधा होती है जब हमारे पास निर्गत सिरे खुले होते हैं, निर्गत सिरे खुले होते हैं। लेकिन देखो जब अपन प्रतिबाधा का मान निकालेंगे, जब अपन यहाँ पे प्रतिबाधा का मान निकालेंगे तो एक चीज़ का ध्यान और रखना पड़ेगा अपन को, क्या, हमारे पास जो भी परिपथ में, जैसे यहाँ पे ये वोल्ट का स्रोत लगा हुआ था ना, तो जो भी परिपथ में हमारे पास वोल्ट का स्रोत होगा उसको उसकी आंतरिक प्रतिबाधा से रिप्लेस कर देते हैं, यानी कि वोल्टेज सोर्स हो या करंट सोर्स हो, यानी कि विद्युत स्रोत को, यानी कि कोई भी विद्युत स्रोत होगा ना, या वोल्टेज सोर्स हो या फिर अपने पास करंट सोर्स हो, उसको उसकी वोल्टता स्रोत को उसकी आंतरिक प्रतिबाधा से, आंतरिक प्रतिबाधा, आंतरिक इंपीडेंस से उसको क्या कर देते हैं, रिप्लेस कर देते हैं, आंतरिक प्रतिबाधा से प्रतिस्थापित कर देते हैं, रिप्लेस कर देते हैं, प्रतिस्थापित। तो यहाँ पे समझो बात को, समझो बात को, और मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पे अपन उसको रिप्लेस कर देते हैं उसकी आंतरिक प्रतिबाधा से। अगर मान लो हमने यहाँ पे जेड एस इसकी आंतरिक प्रतिबाधा मानी है, अगर हम इसको जीरो मान ले तो मान लो आपकी इच्छा है, आपके ऊपर है कि आप इसको जीरो मानो या फिर कुछ मान लो, कुछ भी मान लो, आपकी इच्छा है वो, ठीक है। अगर आपको न्यूमेरिकल में ये वैल्यू दी हुई होती है तो लिख लेना, नहीं तो इसको जीरो मान लेना आपकी सहायता के अनुसार, ठीक है। तो यहाँ पे नोट क्या लिखे हमने कि जेड इक्विवेलेंट क्या है, निर्गत सिरे खुले हो तो हमारे पास क्या है, तुल्य प्रतिबाधा है, ठीक है। लेकिन जब अपन जेड इक्विवेलेंट का मान निकालते हैं ना, तो वोल्टा स्रोत मतलब हमारे पास जो परिपथ में वोल्टा स्रोत है हमारे पास, उसको उसकी आंतरिक प्रतिबाधा से रिप्लेस कर देते हैं। तो अब यहाँ पे डायग्राम क्या बनेगा, अब देखना, अब यहाँ पे डायग्राम बनेगा इस प्रकार का। देखो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, जेड वन, ये हमारे पास जेड टू, ठीक है, ये हमारे पास ए हो जाएगा, और यहाँ पे अपन ने वोल्टेज सोर्स को रिप्लेस कर दिया किससे, उसकी आंतरिक प्रतिबाधा से, और ये हमारे पास पूरा डायग्राम बन गया। बीच में हमारे पास ये और है जेड थ्री, तो ये हो जाएगा जेड वन, ये हो जाएगा जेड टू, ये हो जाएगा जेड थ्री, ये हो जाएगा हमारे पास जेड एस, ये हो जाएगा। देखो ये प्लस, देखो अब देखो सुनो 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 सुनो, अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है यहाँ पे, सबसे जो इंपॉर्टेंट बात है ना वो यही है कि यहाँ पे हमने यहाँ पे, अब देखो आपके मन में सवाल आया होगा कि हमने यहाँ पे वोल्टा स्रोत को रिप्लेस क्यों किया है। भाई सवाल उठता है हमारे दिमाग में कि यहाँ पे हमने वोल्टा स्रोत को, वोल्टेज सोर्स को हमने रिप्लेस क्यों किया है। तो इसीलिए किया है क्योंकि जब भी अपन प्रति प्रतिबाधा का मान निकालते हैं सर्किट में, तो हमें क्या करना पड़ता है, हमें ये करना पड़ता है जहाँ से अपन स्टार्ट करते हैं, अर्थात जहाँ से अपन ने सर्किट को ओपन किया है ना, उधर से अपन यहाँ पे इनका साइन देते हैं। देखो ये प्लस है, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, यानी कि देखो ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस और ये माइनस हो जाएगा। इसीलिए यहाँ पे अपन इसकी आंतरिक प्रतिबाधा को यहाँ पे अपन रिप्लेस कर देते हैं। आगे बात समझ में, यानी कि अब आया होगा मेरे हिसाब से समझ में, क्योंकि अब यहाँ पे जिस प्रकार हमने यहाँ पे प्लस माइनस प्लस माइनस का चिन्ह दिया है ना, उसी प्रकार अपन इसको श्रेणी क्रम और समांतर क्रम में जोड़ेंगे। अब देखो यहाँ पे अगर अपन जेड इक्विवेलेंट का मान निकालें तो आप देखना हमारे पास क्या होगा। देखो श्रेणी क्रम समांतर क्रम मैंने आपको बता दिया है। यदि हमारे पास अगर देखो ये प्लस ये माइनस है, यानी कि देखो विपरीत चिन्ह आ रहे हैं, ये दोनों क्या है, श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, कोई भी कंफ्यूजन होने की कंफ्यूज होने की आवश्यकता ही नहीं है, ठीक है। ये हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा हमारे पास प्लस माइनस, ये हो जाएगा श्रेणी क्रम में, ठीक है। उसके बाद में आगे चलो तो यहाँ पे अपन बात करते हैं, ये प्लस है, ये प्लस है, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास दोनों समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं, ठीक है। और ये हमारे पास माइनस प्लस, तो ये भी हमारे पास श्रेणी क्रम में जुड़ा हुआ है। तो यानी कि देखो जेड टू को तो अपन अलग कर सकते हैं क्योंकि वो तो अलग ही जुड़ा हुआ है। देखो तो हमारे पास क्या हो जाएगा, फॉर्मूला देखो ये जेड टू तो हमें ऐसे जोड़ देते हैं, ये तो हमारा ऐसे जुड़ा हुआ है अलग से। फिर उसके बाद हम बात करते हैं, देखो हमारे पास जेड वन और Z Z S, Z one और जेड एस दोनों किसमें जुड़े हुए हैं, देखो ये माइनस ये प्लस है, दोनों श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। तो देखो जेड वन प्लस में जेड एस तो मैंने कर दिया श्रेणी क्रम में, उसके बाद में हमारे पास जो जेड थ्री है ना, देखो ये प्लस ये प्लस समांतर क्रम में, ये माइनस ये माइनस समांतर क्रम में, यानी कि ये हमारे पास जुड़ा हुआ है किसमें, इन दोनों के समांतर क्रम में जुड़ा हुआ है जेड थ्री। तो देखो ये हो गया जेड थ्री और जेड वन प्लस में जेड एस प्लस में जेड थ्री, आपको फॉर्मूला आता होगा। और आप देख लेना हमारे पास जो हमने जेड इक्विवेलेंट का मान कंपेरिजन के द्वारा निकाला था अभी थोड़ी देर पहले, वो का वो मान आया है। अतः हमारे पास यही हमारे पास Thevenin प्रमेय कहलाती है। तो ये देखो इसी कारण देखो यहाँ पे अब यहाँ पे इतनी मेहनत अपन ने करी है और इसी मेहनत करने से इतनी मेहनत अपन ने करी है और इसी कारण से यहाँ पे अपन ने जेड इक्विवेलेंट और ई इक्विवेलेंट की वैल्यू निकाली है। और देखो न्यूमेरिकल में आपको याद रखना पड़ेगा कि आपको कौन कौन सी वैल्यू आपको Thevenin theorem में याद रखनी पड़ेगी। अपन इसका रिवीजन कर रहे हैं, एक बार रुको, एक बार पूरे को एक बार बताऊंगा, एक बार पूरे शानदार तरीके से बताऊंगा, दो मिनट रुको एक बार आप। यहाँ पे देखो ये न्यूमेरिकल की दृष्टि से महत्वपूर्ण थ्योरम है, क्या है, महत्वपूर्ण, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रमेय है ये हमारे पास, किसके, न्यूमेरिकल के माध्यम से। तो न्यूमेरिकल के माध्यम से फिर आपको कौन कौन सी वैल्यू याद रखनी पड़ेगी, देखो कौन कौन सा फॉर्मूला याद रखना पड़ेगा आपको। देखो एक तो I L का मान जो मैंने आपको शुरू शुरू में बताया था, ये I L क्या है हमारे पास, ये I L हमारे पास है Thevenin करंट या लोड करंट, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी है, ई इक्विवेलेंट अपॉन में आई हमारे पास जेड इक्विवेलेंट प्लस में जेड एल। फिर उसके बाद में देखो हमने जेड, फिर सेकंड सेकंड हमने देखो जेड इक्विवेलेंट का मान भी हमने ज्ञात कर लिया, कितना है हमारे पास। ये फॉर्मूला आप ऐसे कैसे याद रखोगे ना, तभी आपको न्यूमेरिकल में सहायता मिलेगी। तो जेड टू प्लस में हमारे पास कितना आ गया, Z three Z one plus में जेड एस अपॉन में बात करते हैं हमारे पास जेड वन प्लस में जेड एस प्लस में जेड थ्री, ठीक है। और यहाँ पे देखो थर्ड आपको क्या याद रखना है कि ई इक्विवेलेंट की जो वैल्यू हमारे पास कितनी है, ई मल्टीप्लाई में जेड थ्री अपॉन में हमारे पास जेड एस प्लस में जेड वन प्लस में जेड थ्री। ये तीनों वैल्यू आपको रट लेनी है, क्योंकि जब भी आप न्यूमेरिकल करोगे ना Thevenin प्रमेय का, तो आपको ये तीनों वैल्यू आपको रटनी होनी चाहिए, तभी जाके आप न्यूमेरिकल कर सकते हो। तो देखो वापस चलते हैं अपन, वापस चलते हैं, भूल जाओ भूल जाओ जो कुछ भी पढ़ा था वो सब कुछ भूल जाओ, अपन ने क्या पढ़ा था क्या नहीं पढ़ा था सब कुछ भूल जाओ। अपन चलते हैं वापस Thevenin प्रमेय को स्टार्टिंग से, स्टार्टिंग से इसका रिवीजन करते हैं शानदार तरीके से। चार नंबर का सवाल है भाई, मेहनत इसीलिए कर रहे हैं अपन, चार नंबर का सवाल आएगा शानदार यहाँ से, ठीक है।
हाँ भाई आ जाओ Thevenin प्रमेय, Thevenin प्रमेय आ जाओ, दोबारा दोबारा रिवीजन कर रहे हैं शानदार तरीके से। क्या है हमारे पास कोई देखो Thevenin प्रमेय, ये किस लिए प्रमेय है, हमारे पास यदि कोई नेटवर्क है, यदि हमारे पास कोई नेटवर्क है तो उसको अपन क्या करते हैं कि ई इक्विवेलेंट और जेड इक्विवेलेंट में चेंज कर देंगे, किसकी सहायता से, Thevenin प्रमेय की सहायता से। फिर देखो हमने क्या समझा यहाँ पे इस तरह में, इस प्रमेय में, इसी थ्योरम के अंदर यानी कि इस परिपथ के अंतर्गत अपन ने क्या लगाया, ओम का नियम लगाया। यहाँ से अपन ने I T H यानी कि I L या फिर अपन ने ज्ञात कर ली, देखो यहाँ पे इसको बराबर में I L भी लिख लो, यानी कि ये क्या है हमारे पास लोड करंट भी है और Thevenin करंट भी है, तो यानी कि इसकी वैल्यू कितनी है, ई इक्विवेलेंट अपॉन में जेड इक्विवेलेंट प्लस में जेड एल, ये हमने ज्ञात कर लिया, यानी कि ये हमारा फर्स्ट फॉर्मूला हो चुका है, इसको याद कर लो, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पे समझाया आपको जेड एल क्या है, लोड प्रतिबाधा है, ई इक्विवेलेंट क्या है हमारे पास तुल्य वोल्टता है, जेड इक्विवेलेंट क्या है हमारे पास यहाँ पे तुल्य प्रतिबाधा है, ठीक है। कब, जब निर्गत सिरे खुले हों, निर्गत सिरे खुले हों, ठीक है। उसके बाद में चलते हैं अपन, देखो उसके बाद में चलेंगे अपन इसके स्टेटमेंट पर। स्टेटमेंट आपको पता ही है, स्टेटमेंट क्या कहता है, स्टेटमेंट वही कहेगा जो भी मैंने आपको समझाया है। यदि यदि हमारे पास के कोई जटिल परिपथ है, जटिल परिपथ के अंतर्गत यदि हमारे पास वोल्टता स्रोत और प्रतिबाधा जुड़े हुए हैं तो उनको अपन वहाँ पे जेड इक्विवेलेंट और ई इक्विवेलेंट से प्रतिस्थापित कर सकते हैं, जहाँ पे जेड इक्विवेलेंट क्या है, तुल्य प्रतिबाधा, ई इक्विवेलेंट क्या है, तुल्य वोल्टता, कब, जब निर्गत सिरे खुले हों। तो ये हमारा स्टेटमेंट हो गया। उसके बाद में बात करते हैं हमें गणितीय सत्यापन का। गणितीय सत्यापन करने के लिए यहाँ पे अपने, यहाँ पे अपन क्या करते हैं, एक परिपथ का परिकल्पना करते हैं, जहाँ पे अपन बात करते हैं Z one, Z two, Z three, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, प्रतिबाधाएं हैं, जेड एल हमारे पास लोड प्रतिबाधा है, और यहाँ पे अपन पास ये ई एस विद्युत स्रोत लगा रखा है अपन ने, ई या ई एस बोल सकते हैं इसको अपन। उसके बाद में देखो अपन जैसे परिपथ में देखो अपने विद्युत स्रोत जुड़ा होता है, उसमें अगर अपन करंट की बात करते हैं तो वो सेचुरेंट करंट या संतृप्त धारा कहलाती है I S. तो यहाँ पे अपन I S का मान अगर निकालें अपन, तो देखना कैलकुलेशन को अपन I S निकालेंगे, इस पूरे परिपथ के लिए निकालेंगे। क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि Thevenin पर Thevenin जो प्रमेय है वो भाई साहब पूरे परिपथ के लिए लागू होती है, ठीक है। तो हमारे पास I S का जो मान निकालेंगे अपन, ठीक है, वो अपन यहाँ पे पूरे परिपथ के लिए निकालेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखो Z one, Z two, Z two और जेड थ्री, इन सब के लिए अपन I S का मान निकालेंगे। तो करंट का फॉर्मूला क्या होता है, ओम के नियम से वी बराबर I R, आई बराबर क्या, वी अपॉन में आर. तो देखो वी हमारे पास क्या है, हमारे पास ई है, ठीक है। और हमने यहाँ पे आर का जो मान निकाला वो किस प्रकार निकाला, आपको पता है श्रेणी और समांतर क्रम का कॉन्सेप्ट आपको कंप्लीट तरीके से आना चाहिए। देखो ये हमारे पास प्लस, ये minus, plus minus plus minus plus minus, देखो हमारे पास ये प्लस ये माइनस में, अर्थात विपरीत चिन्ह के साथ में, अर्थात ये श्रेणी क्रम में जुड़ा हुआ है। ये हमारा ये माइनस ये प्लस ये दोनों श्रेणी क्रम में है। यहाँ पे देखो ये प्लस ये प्लस ये क्या है हमारे पास समांतर क्रम में, ये माइनस ये प्लस ये हमारे पास श्रेणी में है, ये हमारे पास माइनस ये माइनस ये हमारे पास समांतर क्रम में है। तो देखो हमारे पास देखो ये माइनस ये प्लस, यानी कि जेड वन और जेड एस हमारे पास किसमें, श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। उसके बाद में देखो यहाँ पे जेड एल नहीं जेड टू, ये क्या है, जेड टू है भाई, ये जेड टू है। तो जेड टू और जेड एल ये दोनों देखो किसमें जुड़े हुए हैं, माइनस और प्लस, ये दोनों श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। तो देखो जेड टू प्लस में जेड एल कर दिया। उसके बाद में कहानी स्टार्ट होती है हमारे पास। देखो जेड थ्री है ना, वो जेड टू और जेड एल के दोनों के समांतर क्रम में है। तो इसको कैसे किया अपन ने, देखो इस फॉर्मूले का उपयोग करा अपन ने, यानी कि आर और are to हमारे पास दो हैं, तो इनका समांतर क्रम फॉर्मूला क्या होता है, R one R two upon में आर वन प्लस आर टू. उसी प्रकार देखो यहाँ पे जो जेड थ्री है ना हमारे पास, वो जेड टू और जेड एल के क्या है, समांतर क्रम में है। तो देखो जेड थ्री का मल्टीप्लाई कर दिया और अपॉन में तीनों को जोड़ दिया, यानी कि जेड थ्री जेड टू और जेड एल का इस फॉर्मूले के माध्यम से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे उसके बाद अपन सिंपल कैलकुलेशन करते हैं। यहाँ पे देखो ये ये आ गई। उसके बाद हमने क्या करा, यहाँ पे देखो ये हमारे पास जेड टू जेड एल और हमारे पास ये क्या है, जेड टू नहीं है जेड थ्री होगा फिर तो ये, ठीक है। ये हमारे पास क्या हो जाएगा, जेड थ्री जेड टू और Z L, Z three Z two Z L क्या कर दिया अपन ने, यहाँ पे एलसीएम ले लिया, एलसीएम को भेज दिया ऊपर, तो ऊपर देखो Z L Z two Z three हमारे पास मल्टीप्लाई में ई हो गया, ठीक है। अपॉन में क्या बच गया, देखो जेड एस प्लस में जेड वन मल्टीप्लाई में Z two Z three Z L बच गया, ठीक है। प्लस में हमारे पास देखो ये जेड थ्री और जेड टू जेड एल, बिल्कुल देखो यहाँ पे कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन को बिल्कुल कमांड करो एकदम शानदार तरीके से समझो, ठीक है। उसके बाद में देखो यहाँ तक समीकरण नंबर एक तक अपन पहुँच चुके थे, कोई दिक्कत नहीं है। फिर उसके बाद हमने I L की गणना करी थी, I L यानी कि इस परिपथ में गणना करी थी अपन ने I L की, ठीक है। तो I L की गणना कैसे करी थी आप देख सकते हो यहाँ पे, I L यानी कि अपन ने अपन को देखो सेकंड परिपथ में, यहाँ पे सेकंड परिपथ में अपन को करंट निकालना है, तो धारा विभाजन नियम का करंट डिवीजन मेथड का अपन उपयोग करते हैं। तो देखो यहाँ पे कैसे निकालते हैं उसको, यहाँ पे देखो अपन जो भी हमारे पास क्या होता है कॉमन इंपीडेंस होता है दोनों परिपथों में, पीछे वालों को हटा देते हैं अपन। तो देखो दोनों परिपथ में, दोनों परिपथ के अंदर जो कॉमन इंपीडेंस होता है हमारे पास उसको अपन ले लेते हैं, ठीक है। और कॉमन इंपीडेंस के साथ में हमारे पास जिस परिपथ में टोटल इंपीडेंस कितना है हमारे पास Z three Z two Z L, उसको बटे में कर देते हैं। मल्टीप्लाई में जो हमने प्रथम परिपथ में जो धारा निकाल ली है I S, उसका मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पे देखो हमने सिंपल कैलकुलेशन की, उसके बाद में ये आपस में कैंसिल हो गया, फिर ये हमारे पास ई और जेड थ्री हमारे पास है ही ऐसे कैसे, उसके बाद अपॉन में जो बचा उसको लिख दिया। उसके बाद में सिंपल सी कैलकुलेशन करिए, क्यों, क्योंकि हमें I L बराबर E equivalent R equivalent plus में जेड एल की फॉर्म में चाहिए था हमें फॉर्मूला, तो जेड एल की फॉर्म में चाहिए तो हमें क्या निकाला, देखो ये निकाल दिया आराम से। देखो इस प्रकार हमने क्या करा, हमने ये किया कि यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ पे छोटी सी कैलकुलेशन करी हमने, क्या करिए हमने यहाँ पे देखो ये हमारे पास ये क्या है, देखो आप देख सकते हो हमारे पास क्या है, जेड एस प्लस में जेड थ्री प्लस में ये है, ठीक है, प्लस में हमारे पास ये है, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करा, यहाँ पे सिंपल सी कैलकुलेशन करी थी, यहाँ पे देखो इसके सहायता से, इसकी सहायता से हमने क्या करा कि जेड एस प्लस में जेड वन की इंटू मल्टीप्लाई कर दिया जेड थ्री से, ठीक है, जेड थ्री से कर दिया। उसके बाद में हमारे पास जेड एस और जेड वन का मल्टीप्लाई कर दिया जेड टू जेड एल से, क्यों कर दिया, यहाँ पे हमने Z one Z two Z L common ले लिया, इसके कारण देखो यहाँ पे जेड एस जेड वन और जेड थ्री बच गया, ये हमारा बच गया अंदर की तरफ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलते हैं, आगे चलने के साथ साथ हमने क्या करा कि Z S Z one Z three हमने पूरे से कॉमन ले लिया, क्यों ले लिया, क्योंकि हमें इस फॉर्म में चाहिए था वैल्यू, ठीक है। उसके बाद में देखो यहाँ पे हमने ई जेड थ्री ऊपर है ही ऐसे कैसे, अपॉन में Z S Z one Z three हमने कॉमन ले लिया पूरे से। तो देखो जेड टू जेड एल तो हट गया ही, ठीक है। उसके बाद में हमारे पास यहाँ पे ये कॉमन आ नहीं रहा तो अपॉन में आ जाएगा, तो Z S plus में Z one into multiply में जेड थ्री अपॉन में Z S Z one Z three हमारे पास अपॉन में आ गया। उसके बाद हमने क्या करा, देखो I L बराबर हमारे पास क्या आ गया, इसको अपन ऊपर ले जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तो हमारे पास ये ऊपर चला गया। और देखो जेड एल को अपन बाहर लिख सकते हैं, जेड एल को लिख दिया, जेड टू हमारे पास है ही, और हमारे पास जेड थ्री ये हमारे पास फॉर्मूला बन चुका है। तो यहाँ पे देखो ये तो बन गया इक्विवेलेंट, ठीक है, इससे तुलना कर दो, ये तो हो गया इक्विवेलेंट, ये हमारे पास जेड एल और ये हमारे पास आर इक्विवेलेंट या जेड इक्विवेलेंट हो गया। तो यहाँ पे देखो हमने बाद में जो कैलकुलेशन करी है उसके साथ साथ हमने यही वैल्यू, सेम वैल्यू आप देख लो यहाँ से, ये कि ये वैल्यू अपन ने वहाँ पे निकाली है, इसको अपन समीकरण नंबर एक और समीकरण नंबर दो कह सकते हैं, ठीक है। और फिर देखो देख लेना आप यहाँ पे देख लो, ये हमारे पास आर इक्विवेलेंट की है, जेड इक्विवेलेंट की वैल्यू है, ये हमारे पास इक्विवेलेंट की वैल्यू है, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करा, उसके बाद में हमने यहाँ पे कैलकुलेशन करी, उसके बाद में हमने यहाँ पे दोनों में कैलकुलेशन करी और हमने क्या करा, देखो शानदार तरीके से देखो हमने तुल्य वोल्टता और तुल्य प्रतिबाधा का मान निकाला। कैसे, यहाँ पे देखो तुल्य वोल्टता क्या होती है हमारे पास जब निर्गत सिरे खुले होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जेड टू हमारे पास आर तीन है, उसके बाद हमने यहाँ पे जेड थ्री के जेड थ्री के ऊपर हमने यहाँ पे इक्विवेलेंट निकाला, क्यों, क्योंकि समांतर क्रम में वोल्टता समान होती है, ठीक है। तो यहाँ पे जेड थ्री का मान निकाल लिया। फिर यहाँ पे देखो इक्विवेलेंट का मान हमारे पास ये आ गया, इसको सब समीकरण नंबर तीन नाम दे दें। तो देखो समीकरण एक और तीन को देख लो आप, दोनों बराबर हैं, तो ये हमारे Thevenin theorem कहती है, ठीक है। उसके बाद में हमारे पास जो सेकंड है हमारे पास तुल्य प्रतिबाधा जेड इक्विवेलेंट है। तो यहाँ पे देखो हमने नोट लिखा कि निर्गत सिरे पर खुले प्रतिबाधा पे निर्गत सिरे खुले होने चाहिए तब हमारे पास तुल्य प्रतिबाधा जेड इक्विवेलेंट होती है। उसके लिए देखो यहाँ पे करना क्या पड़ेगा हमें, जो हमारे पास सर्किट में वोल्टता स्रोत है या विद्युत स्रोत है उसको उसकी आंतरिक प्रतिबाधा से प्रतिस्थापित कर देते हैं। तो हमने यहाँ पे देखो ये वोल्टता स्रोत को हटा दिया, उसके बाद में सिंपल कर दिया। उसके बाद में यहाँ पे अपन जो ये साइन देते हैं ना, साइन ये कैसे देते हैं, अपन यहाँ पे कल्पना करते हैं, हमें यहाँ पे कल्पना करते हैं कि जहाँ पे हमने जहाँ पे हमने ओपन सर्किट किया हुआ है ना, वहाँ पे अपन क्या करते हैं, अंदर ही अंदर कल्पना करके यहाँ पे मानते हैं कि हमने यहाँ पे हाँ विद्युत स्रोत को जोड़ा हुआ है। तो विद्युत स्रोत अगर यहाँ जुड़ा हुआ है तो हमने देखो sign plus minus plus minus इस प्रकार दे दिया। उस प्रकार हमने यहाँ पे प्लस माइनस को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे देखा कि ये हमारे पास श्रेणी में है, ये हमारे पास क्या समांतर में है, ये हमारे पास श्रेणी में है, तो वहाँ पे जोड़ के हमने ये वैल्यू निकाली जेड इक्विवेलेंट की। तो यहाँ पे देखो जेड इक्विवेलेंट की जो वैल्यू है हमारे इसको समीकरण नंबर चार दे सकते हैं और समीकरण दो व चार को देखो दोनों बराबर हैं, तो ये हमारे क्या है, Thevenin प्रमेय है। तो शानदार तरीके से समझाया मैंने, एक भी दिक्कत मैंने आने नहीं दी आपको दोबारा रिवीजन के माध्यम से भी। और आपको देखो यहाँ पे याद करना पड़ेगा, आपको देखो ये प्रमेय, आपको ये प्रमेय याद, ये प्रमेय नहीं, आपको ये महत्वपूर्ण फॉर्मूले हैं जो ये प्रमेय की याद करने पड़ेंगे। I L बराबर ये और जेड इक्विवेलेंट और इक्विवेलेंट, क्यों, क्योंकि न्यूमेरिकल में सीधे अपन काम लेने वाले हैं इनको, ठीक है। तो अब मिलते हैं अगले लेक्चर में और उसके नॉर्टन थ्योरी के साथ, नॉर्टन थ्योरम के साथ में, ठीक है।